नमस्कार, Hindi Sahitya warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। जेआरएफ हिंदी 2021 की तैयारियों के अंतर्गत इकाई तीन साहित्यशास्त्र में हमने इससे पहले अपनी जो संस्कृत के प्रमुख आचार्य हुए हैं उनके बारे में और इसके साथ ही साथ काव्य हेतु, काव्य लक्षण और काव्य प्रयोजन के अलावा आपका रस संप्रदाय के बारे में हमने पढ़ लिया था और यहाँ तक जो चीज़ें हमने पढ़ी थी उनके ऊपर हमने एक क्विज़ भी कर लिया था अपने यूट्यूब में। और इसके अलावा हम आपका जो टेलीग्राम ग्रुप होता है वहाँ पर भी हम क्विज़ के ज़रिए बहुत सारी चीज़ें discuss करते रहते हैं। और लगभग Kavyshastr के अंतर्गत हमने रस सिद्धांत तक लगभग सारे अपने लेक्चर्स थे वो कंप्लीट कर लिए हैं। अगर आपने अभी तक वो वाले लेक्चर्स नहीं देखे हैं तो आप इकाई तीन के नाम से जो हमारी प्लेलिस्ट बनी है उसको देख सकते हैं। वहाँ पर हमने कंप्लीट अपने जितने भी लेक्चर्स इससे पहले दस ग्यारह हुए हैं इकाई तीन के वो रख दिए हैं, आप उनको एक बार ज़रूर देखिएगा। तो आज हम इसमें मेनली पढ़ेंगे अलंकार सम्प्रदाय के बारे में। लगभग पाँच छः संप्रदाय हमारे यूजीसी नेट हिंदी के पाठ्यक्रम में शामिल हैं और इनमें से जो रस सिद्धांत या रस संप्रदाय था उसको हमने पहले ही कंप्लीट कर लिया है। आज हम अलंकार सम्प्रदाय के बारे में पढ़ेंगे। तो चलिए बिना देर किए शुरुआत करते हैं आज के लेक्चर की और सबसे पहले हम जान लेते हैं अलंकार सम्प्रदाय के बारे में। तो देखिए, एक चीज़ आपने देखी होगी यूजीसी नेट की परीक्षा में आपको कई बार अलंकार पहचानने को दिया जाता है कि एक पंक्ति या दोहा आपको दे दिया जाएगा, उसमें कौन सा अलंकार है। इस तरीके का प्रश्न अब लगातार यूजीसी नेट की परीक्षा में पूछा जाता है, एक आधा प्रश्न इस तरीके से बनता ही है। लेकिन इसके अलावा जो साहित्यशास्त्र के अंतर्गत आपका अलंकार सम्प्रदाय आता है, यहाँ पर हम देखेंगे कि किसने इसका विवेचन किया है और किसने इसको परिभाषित किया है और किसने कितने अलंकारों की संख्या मानी है। तो ये सब चीज़ें बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण हैं आपके अलंकार सम्प्रदाय में। तो चलिए सबसे पहले हम जान लेते हैं अलंकार सम्प्रदाय। तो देखिए, अलंकृत या आभूषित करने वाले साधन से ही अलंकार का सामान्य सा अर्थ लिया जाता है। इन शॉर्ट अगर हम ये कहें कि जो आभूषित करते हैं या जो श्रृंगारित करते हैं, सजाते सजाते हैं, संवारते हैं हमारी कविता को, उन्हीं को क्या कहा जाता है? अलंकार कहा जाता है। भारतीय Kavyshastr में अलंकार सिद्धांत का महत्वपूर्ण स्थान है। प्रारंभ में Kavyshastr के नाम के साथ अलंकार शब्द का प्रयोग करते हुए संस्कृत आचार्यों ने कई ग्रंथ लिखे थे। तो देखिए, ये चीज़ हमने पहले ही आपको कह दी थी कि जो आपका हमारा पहला लेक्चर हुआ था साहित्यशास्त्र के अंतर्गत, वहाँ पर हमने कहा था कि बहुत सारे जो विद्वान हैं वो आपके Kavyshastr को ही क्या नाम देते थे, अलंकार शास्त्र उन्होंने नाम दिया था। और इसी के चलते कई आपके जो इतिहास का, सॉरी, जो आपके काव्यशास्त्री आचार्य हुए हैं, इन्होंने अपने ग्रंथों की रचना भी अलंकार को जोड़कर की है। जैसे आपका भामह का काव्य अलंकार हो गया, उद्भट का काव्य अलंकार, सार संग्रह हो गया, तो सबने कहीं ना कहीं अलंकार उसमें जोड़ा हुआ है, है ना। चाहे काव्य अलंकार सूत्र की बात की जाए या फिर आपका जो रुद्रट का काव्य अलंकार है, देखिए रुयक का अलंकार सर्वस्व इत्यादि इत्यादि रचनाएं इन्होंने रची हैं, तो इनमें इन्होंने अलंकार शब्द का प्रयोग किया है। तो इसलिए जो अलंकार शब्द है वो किसके लिए होता था पहले, Kavyshastr के लिए भी उसको ही प्रयोग में लाया जाता था। तो भरत मुनि ने नाट्यशास्त्र में भामह से पूर्व चार अलंकारों का उल्लेख किया है। तो देखिए एक चीज़ तो हम ये सब जानते हैं कि अलंकार सम्प्रदाय के जो प्रवर्तक हैं वो कौन हैं, वो आचार्य भामह को माना जाता है। लेकिन जो भरत मुनि हुए हैं दूसरी शताब्दी के आसपास, उन्होंने उनकी जो प्रमुख कृति है देखिए नाट्यशास्त्र, इसमें इन्होंने क्या कर दिया है कि भामह से पहले ही जो चार अलंकार का उल्लेख इन्होंने उसमें किया है। तो देखिए हो सकता है ये वाला प्रश्न कई बार आपको पूछा जाए यूजीसी नेट की परीक्षा में कि भामह ने सॉरी भरत मुनि ने कितने अलंकारों का निरूपण किया है या उल्लेख किया है। तो इन्होंने चार अलंकारों का उल्लेख किया है, जिसमें आपका उपमा, रूपक, यमक और दीपक अलंकार हैं। तो हो सकता है आपको विकल्प में दो दिए दिए जाएं दे दिए जाएं और दो ना हो, तो आपने ये चार याद रख लेने हैं, उपमा, रूपक, यमक और दीपक। तो इन अलंकारों के बारे में पूछा जा सकता है। तो ये था अलंकार सम्प्रदाय की अलंकार का अर्थ क्या होता है, अल, अलंकृत करने वाला या आभूषित करने वाला या सजाने और संवारने वाला, ठीक है। तो सबसे पहले Kavyshastr के लिए अलंकार का प्रयोग करते थे और इसी के आधार पर बहुत सारी रचनाएं रची गई। भरत मुनि ने चार अलंकारों का प्रयोग किया है और इसके प्रवर्तक इसको माना जाता है, प्रवर्तक इसके आचार्य भामह हुए हैं। तो चलिए अब आगे हम देख लेते हैं इसमें कि विभिन्न आचार्यों ने अलग अलग तरीके से अलंकारों को निरूपित करने की कोशिश की है। तो सबसे पहले हम आचार्य भामह को ही लेंगे, जिनका समय छठी शताब्दी के आसपास था। तो इसमें देखिए आचार्य जो भामह हुए हैं वे क्या मानते हैं कि अलंकार को काव्य का अनिवार्य तत्व इन्होंने माना है। तो स्वाभाविक सी बात है कि जो व्यक्ति अलंकारों का या जिस भी चीज़ का वो प्रवर्तन करता है वो उसी चीज़ को क्या मानेगा, ज़रूरी मानेगा काव्य के लिए। तो इन्होंने अलंकार को माना है। तो देखिए ये क्या मानते हैं कि जैसे एक जो सुंदर स्त्री है, है ना, उसका मुख भले ही सुंदर हो लेकिन वो आभूषणों के बिना अगर सुशोभित नहीं होती है तो वो एक तरीके से सुंदर नहीं लगती है, ये मानते हैं आचार्य भामह। तो ये कहते हैं कि नकांतम अपि निर्भूषणम निर्भूषणम विभाति वनिता मुखम। मतलब इनके कहने का अभिप्राय देखिए क्या है कि जिस प्रकार कामिनी का मुख सुंदर होते हुए भी आभूषणों के बिना सुशोभित नहीं होता, उसी प्रकार अलंकारों के बिना काव्य की शोभा नहीं होती। तो देखिए काव्य में ये अलंकारों को बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण मानते हैं। तो यहाँ से आपने ये वाली इनकी जो परिभाषा है इसको याद रखना है, कई बार ये परीक्षा में पूछी जाती हैं, तो ये बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। हालांकि ये लंबी लंबी चीज़ें इसमें याद करने के लिए नहीं है, लेकिन सिंपली आपने थोड़ी सी परिभाषाओं को याद रख लेना है। आगे देखिए जो भामह हुए हैं इन्होंने जो वक्रोक्ति है उसको अलंकारों का प्राण या मूल कहा है।
ठीक है, हालांकि वक्रोक्ति संप्रदाय के ऊपर भी हम एक पूरा लेक्चर रखने वाले हैं। आज हम मेनली जो आपके अलंकार सम्प्रदाय हैं उसमें हम मोटी मोटी बातें पढ़ने जा रहे हैं, जो इसमें और चीज़ें हैं, वक्रोक्ति के ऊपर हम पूरा लेक्चर करेंगे। ठीक है, तो भामह ने ही वक्रोक्ति को सभी अलंकारों का पहले प्राण माना है और बाद में इसको किसने, कुंतक ने इसको संप्रदाय का नाम दे दिया था। ठीक है, वक्रोक्ति जीवितम उनकी जो रचना है। ठीक है, उनके अनुसार लोक सीमा का अतिक्रमण करने वाली चमत्कारपूर्ण वाणी अतिशयोक्ति है। लोक सीमा का अतिक्रमण करने वाली चमत्कारपूर्ण वाणी से हम क्या समझते हैं, देखिए जहाँ पर हम अतिशयोक्ति या कुछ ज़्यादा बढ़ा चढ़ाकर जो मतलब एक तरीके से क्या हो, इस अतिक्रमण करती है किस चीज़ को, अतिशयता जिसको हम कह सकते हैं, तो वही क्या है, अतिशयोक्ति है। और यही अतिशयोक्ति क्या कहलाती है, वक्रोक्ति कहलाती है। और वक्रोक्ति ही कहते हैं कि अर्थ को विभामयी या चमकदार बनाती है। ये कौन मानते हैं, ये आचार्य भामह मानते हैं और इसके बिना कोई भी अलंकार संभव नहीं है। तो देखिए इसीलिए कहा जाता है कि इन्होंने क्या माना, वक्रोक्ति को अलंकारों का मूल या अलंकारों का प्राण माना है, क्योंकि ये कहते हैं कि इसके बिना कोई भी अलंकार संभव नहीं है। तो ये थे आचार्य भामह जिन्होंने अलंकार का क्या क्या प्रवर्तन किया। उसके बाद उन्होंने कहा कि जिस प्रकार स्त्री जो है आभूषणों के बिना सुशोभित नहीं होती, सुंदर नहीं लगती, उसी प्रकार जो है कविता भी अलंकारों के बिना क्या है, नीरस है या उसमें शोभायमान नहीं होती वो। ठीक है, और ये वक्रोक्ति को क्या मानते हैं, अलंकारों का प्राण मानते हैं। तो ये था आचार्य भामह का मत। आगे अब हम देख लेते हैं इसके बाद जो अगले आचार्य हुए हैं, आचार्य दंडी। तो देखिए दंडी क्या कहते हैं, अलंकार संबंधी प्रथम जो काव्यशास्त्रीय परिभाषा किसने दी, आचार्य दंडी ने की। तो देखिए एक चीज़ तो यहाँ से आपने याद रखना है कि प्रवर्तन किसने किया था इसका, वो किया था आचार्य भामह ने। लेकिन अगर हम बात करें कि जो पहली परिभाषा किसने दी है ना, तो परिभाषित करने का जो प्रथम प्रयास किया गया है वो आचार्य दंडी के द्वारा ही किया गया है। तो ये कहते हैं कि काव्य शोभा करान धर्मान अलंकारान प्रचक्षते, अर्थात वे काव्य की शोभा बढ़ाने वाले धर्मों को अलंकार कहते हैं। तो इन्होंने क्या माना है, लगभग लगभग वैसी ही चीज़ इन्होंने कही कि जो काव्य की शोभा को बढ़ाने वाले धर्म हैं या तत्व हैं उनको ही इन्होंने क्या माना है, अलंकार माना है। तो ये आचार्य दंडी मानते हैं, इनकी भी ये परिभाषा बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। ठीक है, तो आपने इसको याद रख लेना है कि इनकी परिभाषा भी हो सकता है कई बार परीक्षा में पूछा जाए या फिर इस तरीके से प्रश्न पूछा जाए कि प्रथम काव्यशास्त्रीय परिभाषा अलंकारों के संबंध में किसने दी है, तो वो है आचार्य दंडी। अगले जो आचार्य हुए देखिए आचार्य वामन, तो इन्होंने दंडी के मत का विरोध किया है। हालांकि आपके जो वामन हैं इन्होंने क्या माना है, आपके जो अलंकार हैं इसमें इन्होंने एक तरीके से क्या कर दी थी, इनका जो महत्व है वो कम माना था कविता में, ठीक है। तो दंडी के मत का विरोध करते हुए कहते हैं कि काव्य के शोभा कारक धर्म गुण हैं। तो इन्होंने किस बात को माना, गुणों को माना है, तथा अलंकार उस शोभा कारक धर्म को संवर्धन करने वाले हेतु हैं। और ये मानते हैं कि जो अलंकार हैं, जो आपका शोभा कारक धर्म है उसको संवर्धन करने वाले ये क्या हैं, हेतु हैं, ये मानते हैं आचार्य वामन, ठीक है। तो इस चीज़ को भी आपने याद रखना है। तो यहाँ पर इनकी जो परिभाषा है देखिए, काव्य शोभाया कर्तारौ धर्मः गुणा। आगे लिखते हैं देखिए, तदतिशय हित हेतुवस्त अलंकारः। तो ये कौन मानते हैं, ये मानते हैं आचार्य वामन कि आपके जो शोभा कारक धर्म क्या है, गुण है, और अलंकार क्या है, उसके हेतु हैं, उसको बढ़ाने वाले, ठीक है। तो ये थे आपके आचार्य वामन। इसके पश्चात जो आगे वामन कहते हैं देखिए, उन्होंने अलंकारों के दो लक्षण किए हुए हैं। तो ये चीज़ इनके संबंध में बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है कि जो आचार्य वामन हुए हैं, इन्होंने अप, अपनी जो इनकी कृति है देखिए, वामन की प्रसिद्ध जो रचना है कौन सी है देखिए, काव्यालंकार सूत्र, उसमें इन्होंने माना है कि आपके जो अलंकार हैं उसके दो लक्षण है। अलंकृति अलंकारः, अर्थात जो अलंकृत करे वही क्या है, अलंकार है, ठीक है। एक चीज़ तो ये है। दूसरा है देखिए सौंदर्यम अलंकारः, तो सौंदर्य ही अलंकार है। तो ये वाली पंक्ति आपने देखा होगा कि यूजीसी नेट की परीक्षा में कई बार पूछी गई है प्रीवियस ईयर पेपर में, वहाँ पर आप देख सकते हैं इसको कि ये किसकी है, इस तरीके से पूछा जाता है, या फिर इसको मिलान में दे दिया जाता है, है ना, आपको पंक्तियाँ दी होंगी दूसरी तरफ मिलान के लिए आएंगी। तो सौंदर्यम अलंकार किसने कहा है, ये कहा है आचार्य वामन ने। तो इसको भी आपने नोट डाउन कर लेना है। एक चीज़ और है, अगर आपको इस जो चीज़ मैं आपको यहाँ पर पढ़ा रहा हूँ इसकी पीडीएफ चाहिए होगी तो आप टेलीग्राम ग्रुप के साथ जुड़ सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में आपको उसका लिंक दे दिया जाएगा। और इसके साथ ही साथ वहाँ पर हम कंप्लीट आपका जो क्विज़ करवाते हैं, जो भी हम पढ़ाते हैं उससे रिलेटेड कई बार चीज़ें छूट जाती हैं, तो वहाँ पर हम क्विज़ के ज़रिए उनको कवर अप करने की कोशिश करते हैं। आगे देखिए, सर्वप्रथम वामन ने ही अलंकारों के दो भेद किए हैं, शब्द अलंकार और अर्थालंकार। तो ये चीज़ भी बहुत ही महत्वपूर्ण है, ये प्रश्न हो सकता है, बन सकता है ये प्रश्न भी कि सबसे पहले अलंकारों के दो भेद किसने किए हैं, तो वो वामन ही हैं। इन्होंने शब्द अलंकार और अर्थालंकार दो इसके भेद किए हैं। और इसके बाद अग्नि पुराणकार और भोज ने वामन के द्वारा किए गए जो वर्गीकरण था उसमें इन्होंने क्या कर दिया, उभय अलंकार को जोड़कर अर्थ अलंकारों के तीन भेद माने हैं, ठीक है। तो आगे देखिए, सॉरी, अलंकारों के कितने भेद माने हैं, तीन भेद माने हैं, अर्थ अलंकारों के नहीं, सिंपली अलंकारों के तीन भेद माने हैं। किसने, अग्नि पुराणकार जो वेदव्यास जी थे वे, और दूसरे आपके भोज। उन्होंने क्या माना है कि उभय अलंकार तीसरा अलंकार है। ठीक है, तो ये था आचार्य वामन का मत। उन्होंने काव्य आपके अलंकार के दो लक्षण दिए, आपका अलंकृत करने वाले क्या है, अलंकार है, और सौंदर्यमयी जो करती है चीज़ें वही क्या है, अलंकार है। ठीक है, फिर अलंकारों के इन्होंने दो भेद किए, शब्द अलंकार और अर्थ अलंकार। भोज और अग्नि पुराणकार ने उभय अलंकार का भी प्रवर्तन किया है। ये थे आपके भोजराज और अग्निपुराणकार वेदव्यास। आगे है देखिए अग्निपुराण की अभी हमने बात कही, तो अग्निपुराण में क्या कहा गया है कि आपका जो अर्थालंकार रहिता विधवेव सरस्वती, तो कहने का मतलब क्या है, वेदव्यास जी ने अग्निपुराण में क्या कहा है कि अर्थात अलंकारों से रहित कविता या सरस्वती विधवा के समान होती है। तो देखिए ये क्या मानते हैं, अलंकारों का महत्व बताते हुए अग्निपुराणकार भी कहते हैं कि अलंकार कविता के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जिस प्रकार कि अलंकारों से रहित क्या होता है कि कविता क्या है, विधवा के समान हो जाती है। ये किसमें कहा गया है, अग्निपुराण में कहा गया है। तो ये वाली पंक्तियाँ, ये वाली लाइनें आपने ज़रूर याद रखनी है, यही परीक्षा में पूछी जाती हैं आपकी इकाई तीन साहित्य शास्त्र से। आचार्य जयदेव ने कहा है देखिए अलंकार के बिना कविता उसी प्रकार है जैसे उष्णता के बिना अग्नि, तो असो न मन्यते कस्मादुष्ण अलंकृति। ठीक है, तो ये कौन मानते हैं, ये आचार्य जयदेव मानते हैं कि आपके जो अलंकार हैं अगर वे किसी भी कविता में नहीं है तो वो कविता ठीक वैसी है जैसे बिन उष्णता के अग्नि या उष्णता रहित जो आग है वही क्या है, वही अलंकार के बिना कविता है अगर उसमें अलंकार नहीं है। ठीक है, आगे देखिए राजशेखर ने वेद को सातवां अंग मानकर उसे वेदार्थ का उपरूप उपकारक कहा है। उन्होंने सभी अलंकारों की जननी किसको कहा है, देखिए उपमा को इन्होंने कहा है। तो ये चीज़ भी बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है राजशेखर के संबंध में। राजशेखर की जो प्रसिद्ध रचना कौन सी है, काव्य मीमांसा है, और इनका समय कब है ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं, क्योंकि इनका समय बहुत बार परीक्षा में पूछा जाता है, इनको क्रम अनुसार रखने को कहा जाता है। तो इन्होंने वेद को सातवां अंग मानकर क्या माना है, उसे वेदार्थ का उपकारक कहा है। और सभी अलंकारों की जननी ये किसको मानते हैं, ये मानते हैं इसकी जननी उपमा को, जो आपके राजशेखर हुए हैं। ठीक है, तो ये हो सकता है परीक्षा में पूछा जाए, तो इसलिए आपने इस चीज़ों को याद रखना है। और उपमा को ही अलंकारों का शिरोरत्न किसने माना है, देखिए ये अप्पय दीक्षित ने माना है। अप्पय दीक्षित भी आपके किस तरीके के साहित्यकार हुए हैं, वो आपके जो Alankarvadi achary उनको भी माना जाता है अप्पय दीक्षित को। और इसके अलावा इससे पहले हमने भोज को भी पढ़ा, तो जो हमारे तीसरे अलंकार का प्रवर्तन जिन्होंने किया था, जो आपका उभय अलंकार था, तो भोज ने उनकी जो कृति थी सरस्वती कंठाभरण में देखिए उन्होंने उसमें जो विप्सा का उल्लेख किया है, जो आपका विप्सा अलंकार है। ये चीज़ भी थोड़ी सी महत्वपूर्ण थी, इसलिए मैंने आपको यहाँ पर ये चीज़ रख दी है कि भोज की जो कृति है सरस्वती कंठाभरण है, है ना, तो उसमें उन्होंने विप्सा अलंकार का उल्लेख किया है, ठीक है। तो ये चीज़ भी इंपॉर्टेंट है यहाँ से। तो ये थे अलग अलग विद्वान जिन्होंने अलग अलग तरीके से क्या किया, निरूपित किया आपके अलंकारों को। अब हम देख लेते हैं इसके पश्चात कि जो आपके आचार्य हुए हैं, ये तो थे जिन्होंने अलंकारवादी जिनको माना जाता है, या जिन्होंने ये माना कि जो अलंकार ही अलंकार का विवेचन या जिनको अलंकार महत्वपूर्ण माने जिन्होंने, वो थे ये वाले कवि। अब हम देख लेते हैं इसके पश्चात कुछ ऐसे भी आपके संस्कृत के आचार्य हुए हैं जिन्होंने अलंकारों को इतना ज़्यादा महत्व या इतनी तवज्जो नहीं दी है, ठीक है। तो इसमें देखिए कौन कौन से हैं, इन्होंने काव्य को सिर्फ और सिर्फ क्या माना, आपके जो ये क्या है, शोभा बढ़ाने वाले कारक इनको माना है काव्य के। तो ये कौन कौन से हैं यहाँ पर हम देख लेते हैं। देखिए पूर्व में उल्लिखित आचार्यों के अलंकार निरूपण के बाद ये कहा जा सकता है कि भामह, दंडी, वामन आदि ने अलंकार को अनिवार्य तत्व माना। लेकिन आपके जो दंडी वामन हुए हैं, यहाँ पर थोड़ा सा आप इस चीज़ को नोट डाउन करते जाइएगा कि जो वामन हुए हैं इन्होंने दंडी का क्या एक तरीके से विरोध किया हुआ है। तो ये कंप्लीटली क्या मानते हैं कि कंप्लीटली जो अलंकार को इन्होंने अनिवार्य तत्व नहीं माना है, लेकिन फिर भी हम इनको किस में लेंगे, अलंकारवादी आचार्यों में ले सकते हैं। परंतु आनंदवर्धन ने अपने ग्रंथ ध्वन्यालोक में अलंकार को अनिवार्य तत्व न मानकर मात्र शोभा बढ़ाने वाले बाह्य धर्म माना है। तो ये हो गया आपके अलंकार विरोधी, ठीक है। तो जो आनंदवर्धन थे देखिए उनकी जो प्रसिद्ध कृति थी ध्वन्यालोक, इसमें उन्होंने क्या किया कि अलंकार को अनिवार्य तत्व नहीं माना, उन्हें सिर्फ और सिर्फ शोभा बढ़ाने वाले बाह्य धर्म माना है या बाह्य कारक माना है कि वो सिर्फ बाहर की सुंदरता को बढ़ाते हैं। जिस तरीके से हमारे आभूषण हमारी आत्मा में कोई परिवर्तित नहीं, परिवर्तन नहीं करते, उसी प्रकार जो अलंकार है वो भी काव्य में ज़्यादा फर्क नहीं डालते हैं, वो सिर्फ और सिर्फ बाह्य धर्म है या बाह्य कारक हैं। ये कौन मानते हैं, ये आनंदवर्धन जी मानते हैं। देखिए आगे ये कहते हैं कि जो अंगीरूप अर्थ का अवलंबन करते हैं उन्हें गुण कहते हैं, ठीक है। जो अंगीरूप अर्थ का क्या करते हैं, अवलंबन करते हैं, उन्हें गुण कहा है, जबकि अंगों पर आश्रित रहने वाले आभूषण की भांति अलंकार क्या है, काव्यांग अलंकार कहलाते हैं। तो ये मानते हैं आपके आनंदवर्धन जी। आनंदवर्धन का अनुसरण देखिए आगे किन किन कवियों ने किया है। इसमें अभिनव गुप्त हुए हैं, मम्मट हुए हैं, विश्वनाथ, जगन्नाथ और आपके जगन्नाथ इत्यादि। तो इन सब लोगों ने क्या किया है, आनंदवर्धन का अनुसरण किया है। तो ये आते हैं अलंकार विरोधी आचार्यों में। आगे हम तालिका के जरिए देख लेते हैं और इसको थोड़ा सा क्लैरिफाई कर देते हैं। कई बार इस तरीके से प्रश्न आ जाता है कि कौन से अलंकारवादी आचार्य हैं, कौन से अलंकार विरोधी आचार्य हुए हैं। तो अगर हम बात करें अलंकारवादी आचार्यों की, देखिए तो यहाँ पर मैंने इसको आपके बीच में रख दिया है। आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और पीडीएफ तो हम आपको टेलीग्राम ग्रुप के जरिए उपलब्ध करवा ही रहे हैं, तो वो आपकी इच्छा है। ठीक है, तो अलंकारवादी हुए देखिए भामह, दंडी, उद्भट, रुद्रट, भोज, जयदेव और अप्पय दीक्षित इत्यादि। तो इनको माना जाता है अलंकारवादी आचार्य। जबकि आपके अलंकार जो विरोधी आचार्य हुए हैं इसमें आनंदवर्धन, मम्मट, विश्वनाथ और जगन्नाथ, तो ये प्रमुख थे। इसके अलावा आपको कई जगह वामन दिखेंगे आपके अलंकारवादी आचार्यों में। ठीक है, तो जो जो महत्वपूर्ण थे जिनको कई बार परीक्षा में पूछा गया है वो मैंने आपके बीच में यहाँ पर रख दिए हैं कि कौन अलंकारवादी हैं, कौन अलंकार विरोधी हैं। चलिए अब हम आगे देख लेते हैं इसके पश्चात की जो संस्कृत के आचार्यों के अलावा हिंदी के आचार्यों ने भी क्या किया है, आपके काव्य के आप अलंकारों के ऊपर बहुत सारी चीज़ें कही हुई हैं। हालांकि हम जब रीतिकाल के बारे में पढ़ रहे थे वहाँ पर हमने जान लिया था कि कौन-कौन से ऐसे विद्वान हुए हैं या कौन-कौन से साहित्यकार ऐसे हुए हैं हिंदी के जो रीतिकाल के अंतर्गत आते हैं, जिन्होंने अलंकार निरूपण निरूपक ग्रंथ लिखे हैं, काव्यांग निरूपक ग्रंथ लिखे हैं। तो वहाँ पर बहुत सारी चीज़ें हमने हालांकि discuss कर ली थी, लेकिन यहाँ पर मेनली हम जो जो महत्वपूर्ण चीज़ें वहाँ से हमसे छूट गई थी वो हम यहाँ पर रखने जा रहे हैं। तो देखिए, केशव दास ने पहली बार संस्कृत साहित्य शास्त्र में निरूपित काव्यांगों पर हिंदी में विचार किया। तो ये वाली पंक्ति अपने आप में बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जाती है कि हिंदी में काव्यांगों पर सर्वप्रथम विचार किसने किया, तो वे केशव थे। ठीक है, और इसी के चलते उन्हें हिंदी का प्रथम आचार्य भी कहा जाता है। तो ये चीज़ भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको भी आप नोट डाउन कर सकते हैं कि हिंदी का पहला आचार्य किसे कहा जाता है, ये आचार्य केशवदास जी को कहा जाता है। इनकी जो दो काव्यशास्त्रीय पुस्तकें हुई हैं देखिए, एक कवि प्रिया है, दूसरी रसिक प्रिया है। तो इन पुस्तकों में इन्होंने क्या किया है, काव्यशास्त्रीय ये इनकी पुस्तकें हैं, काव्य के ऊपर इन्होंने बहुत सारी चीज़ें इसमें कही हैं और लिखी हैं, है ना। इसमें उन्होंने अलंकार को काव्य की आत्मा कहा है। तो देखिए काव्य की आत्मा कौन मानते हैं, आचार्य केशवदास जी मानते हैं, कवि प्रिया और रसिक प्रिया जो इनके काव्यशास्त्रीय ग्रंथ हैं उसमें इन्होंने माना है। आचार्य भामह का अनुकरण करते हुए केशव ने कवि प्रिया में लिखा है। तो देखिए एक चीज़ जब हम रीतिकाल के बारे में पढ़ रहे थे वहाँ पर हमने पहले ही क्लियर कर दी थी कि जो आपके संस्कृत के जितने भी आचार्य हुए हैं उनका अनुसरण किसने किया है। आपकी जो हिंदी में रीतिकालीन कवि हुए हैं, रीतिकालीन जो रीति सिद्ध कवि हुए हैं, अधिकतर उन्हीं कवियों ने क्या किया है, इनका अनुकरण किया है संस्कृत के कवियों का। और उसी चीज़ को ध्यान में रखते हुए आपके जो केशवदास हुए हैं इन्होंने भामह का अनुसरण किया हुआ है। और कवि प्रिया में ये लिखते हैं कि यद्यपि सुजाति सुलक्षणी सुबरन सरस सुवृत भूषण बिनु न विराजहि कविता वनिता मित। ठीक है, तो यही चीज़ ये कह रहे हैं कि जिस प्रकार सुंदर सुशोभित स्त्री क्या है, आभूषणों के बिना क्या है वो अधूरी है, उसी प्रकार आपकी कविता भी क्या है वो अलंकारों के बिना सुशोभित नहीं मानी जा सकती। तो ये कौन मानते हैं? केशवदास मानते हैं और ये पंक्ति कई बार परीक्षा में इनकी पूछी गई है। ठीक है, इसके अलावा प्रश्न इस तरीके से भी पूछा जा सकता है कि ये किस ग्रंथ से ली गई हैं, तो वो होगा आपका कवि प्रिया। और कवि प्रिया की रचना इन्होंने कब की थी, ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। ऐसे प्रश्नों के लिए आपको तैयार रहने की ज़रूरत है। चलिए आगे अब हम देख लेते हैं अन्य जो हिंदी के विद्वान हुए हैं वो कौन-कौन से हैं। इसमें महावीर प्रसाद द्विवेदी हैं, शुक्ल जी हैं और पंत जी हैं। वे कहते हैं अलंकारों के संबंध में, देखिए सबसे पहले महावीर प्रसाद द्विवेदी इसमें कहते हैं, जो इनकी रचना है रसज्ञ रंजन, इसमें इन्होंने कहा है कि अलंकारों का प्रयोग नवयुग की चेतना के अनुरूप बलात् नहीं करना चाहिए। कि नवयुग की चेतना के अनुरूप बलात् से इनका क्या मतलब है कि अलंकारों का प्रयोग हमें सोच समझ कर करना चाहिए। ये कौन मानते हैं? महावीर प्रसाद द्विवेदी जी रसज्ञ रंजन में कहते हैं। आगे आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी देखिए, इन्होंने लगभग बहुत सारी चीज़ें वैसे कही हुई है इन्होंने अलंकार के संबंध में। दो जो इनकी महत्वपूर्ण पंक्तियां थी वो मैंने आपके बीच में यहाँ पर रख दी हैं। पहले ये कहते हैं कि मैं अलंकारों को केवल वर्णन प्रणाली मानता हूँ। तो पहले देखिए इन्होंने कौन सी चीज़ कही है कि अलंकार क्या हैं, मैं उनको सिर्फ और सिर्फ क्या मानता हूँ, वर्णन प्रणाली मानता हूँ। आगे ये कहते हैं कि भावों का उत्कर्ष दिखाने और वस्तुओं के गुण और क्रिया का अधिक तीव्र अनुभव कराने में कभी-कभी सहायक होने वाली युक्ति क्या कहलाती है, अलंकार है। तो ये चीज़ भी कौन मानते हैं, ये शुक्ल जी कहते हैं कि आपका जो भावों का उत्कर्ष अगर कभी दिखाना हो, वस्तुओं और के गुण और क्रिया का अधिक तीव्र अनुभव कराने में सहायक जो चीज़ें कभी-कभी होती हैं वही क्या हैं, अलंकार हैं। सुमित्रा नंदन पंत जी, जिन्हें प्रकृति परख या प्रकृति का सुकुमार कवि कहा जाता है, देखिए वे क्या कहते हैं, अलंकार केवल वाणी की सजावट के लिए नहीं, वे काव्य की अभिव्यक्ति के विशेष द्वार हैं। तो ये वाली इनकी पंक्ति भी बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है अलंकारों के संबंध में। हालांकि हिंदी के जो आपके आचार्य हुए हैं इन्होंने इतनी ही चीज़ें कही हैं। इसके अलावा जो संस्कृत के बाद जो आपके रीतिकालीन आचार्य हुए हैं, देखिए रीतिकालीन जो हिंदी के कवि हुए हैं उन्होंने बहुत सारी चीज़ें कही हैं। उनके उनके जो ग्रंथ हैं वो हमने रीतिकाल में लगभग सब चीज़ें पढ़ लिए थे, यहाँ पर वो इतने ज़्यादा महत्व नहीं रखते हैं, तो इसलिए इनको मैंने यहाँ पर नहीं रखा है। तो ये थे दोस्तों आपके अलग-अलग आचार्यों के द्वारा अलंकार निरूपण, अलंकार संप्रदाय के संबंध में कौन-कौन सी चीज़ें इन्होंने कही हैं। और इसमें कुछ एक चीज़ें अभी हो सकता है मुझसे स्किप हो गई हों, लेकिन उन चीज़ों को हम कवरअप करने की कोशिश करेंगे क्विज़ के ज़रिए। तो आप टेलीग्राम ग्रुप के साथ जुड़ सकते हैं और आपके पास कोई भी पुस्तक होगी तो आप उसमें देखिएगा कि जो जो चीज़ें अलंकार संप्रदाय के संबंध में महत्वपूर्ण हैं आप उनको एक बार ज़रूर देखिए। कुछ नई चीज़ मालूम हो तो आप कमेंट सेक्शन में जाकर बेझिझक हमसे साझा कर सकते हैं। तो फिलहाल आज के लिए इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के बीच में शेयर कीजिए और चैनल को subscribe करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो फिर मिलेंगे नई ऊर्जा और नई स्फूर्ति के साथ। तब तक के लिए शुक्रिया। जय हिंद।